हम जीवन जीने के लिए कुछ न कुछ करते हैं कुछ कारी हम करते हैं अर्थिक संपर्णता के लिए कुछ कारी हम करते हैं इस रिधाय को प्रसंद करने के लिए तो हम मैंसे अधिकतर लोग ये सोच सोच के चिंता में रहते हैं कि जो कारे हमने सूचा था वो वैसा नहीं हुआ कि ये कारे पूर्ण नहीं हुआ तब काम की अधिकता को देखकर चिंता में आ जाते हैं अब ये चिंता जो है ये दुख को आमंत्रित परती है और ये दुख पल-पल हमें मार देता है तो सुचिए क्या ये सच है क्या काम की अधिकता हमें सच में मार देती है समझे एक महत्वपूर बार आज तक इस संसार में जितने भी महापुरुश आए उनके पास भी उतना ही समय था जितना आज आज आपके पास है उतने ही घड़ियां थी उतने ही प्रहत थे अंतर बस इतना कि उन्होंने चिल्टा में समय नश्ट नहीं किया उन्होंने योजना बनाई उसे कार्यान विट किया और जीवन में महान से महान कार्य किये जिसके कारण आज भी हम उन महा पुरूशों को स्मरंग करते हैं एक महत पुरण बास परिण रखेगा काम की अधिकता हमें नहीं मारते है काम की चिंता हमें मारते है तो इस चिंता को कहें प्याग दीजे और निरमतर प्रयास कीजे यूजना बद्ध बन जाई और जीवन में केवल आगे बढ़ी आनन्द ही आनन्द होगा थोड़ा सा आनन्द निकाल कर मेरे साथ नहीं काथे रादे